कॉंग्रिस के राष्टिय प्रवक्ता इन्होंने नासी और एनपी आर बिल पर मोधी सरकार पर निशाना पनाया कॉंग्रिस के राष्टिय प्रवक्ता गुरवार को अपने एक दिन के नापूर दोरे पर आया थी। नापूर आने पर उन्होंने पत्रकार उसे बात की। पत्रकार परिशत में उन्होंने एनासी और एनपी आर बिल पर मोधी सरकार पर निशाना लगाया है। उन्होंने कहा कि एनार्ची बिल्ट पर देश के सभी वर्ग के लोगों ने प्रतिक्रियाती है। कि पूरा फूर करने के बादि हैं उनीस लाख लोग वह बेनार्विक के अनार्ची के बाहरा होगें। और अगर पूरे हिंदुस्तान बर्ण में एक सुटीस करोड की अबादि में। ये साल लगाया जाए, एक अनमान लगाया जाए, तो ये भयावस्तिती नदर आती है, तो अब हामे कहें कि तीम में प्रतिक्रिया हुई, जो स्टूडेंट्स ने, इंवर्स्टीज ने, जो I.M., I.I.T. उनके स्टूडेंट्स ने, पूरे हिंदुस्तान बर के लोगों ने, और शिविल सिसाइटी के लोगों ने, हर वर के लोगों ने इसके पूतिक्रिया थे, और उने लगा, ये जो C.A.P. के बात्रम से कहरें कि जो विदेश से, तो आएगिया उनमे सब किसको देंगे, सिटिजन्शिप किसको नहीं देंगे, उतरे तक सिवित नहीं है, बलकि द क्यामरा पसंड राजकुमार मोहड के साथ, अभिशिक पांसी के रिपूर्ट